कि हालो फ्रेंड्स विल्कम बैक कि मैं शेनल मैं शने हां आज मैं आप से अपने संडे की अपडेट देने जा रहे हूं जो कि अपने गार्डन को वर्वीव में हर संडे देती रहती हूं तो यहां पर देखिए सबस्पहले मेरा फर्ष्ट में जो है वो मौर पंक का प्लांट तो इसमें सेट भी आपको कलेक्ट करके दिखाऊंगी जब इसके सीट बन जाएंगे और बहुत सारे बने देखिए वो प्लांट में और कितना ज्यादा है मेरा प्लांट है मेरा और यह लग बंदरा इंच के गमले में लगा हुआ है यह एक आयल का कंटेडर था प्लास्ट लाइक शेयर कमेंट जरूर करिए और मेरे चैनल पर ना है तो सब्सक्राइब कर लीजिए तो यह देखिए आप अच्छे से ब्लूमिंग कर रहे हैं बहुत ही अच्छे और अभी इनका बहुत ही अच्छा बेस्टाइम है बिल्कुल रेनी सिजन स्टार्ट होने वाला है त देखिए इतनी ऊपर की टिप को ले करके आपको सेंडी स्टार्ट में लगा देने हाप चाहे तो सेंड और एक भाग मिट्टी दोनों को मिक्स करके लगा सकते हैं मैं तो अपनी ज्यादे दर कटिंग सारी प्योर सेंड में ही लगाती हूं क्यों मुझे उसका इच्छा रि पाँ महिने उस्ति गंडे में लगे रहने देती हूं तो काफे अच्छे से सक्सेस हो जाती है और प्रांट अच्छे सबन जाता है तैयार हो जाता है तो मैं अपनी कटिंग को इस तरह से तयार करती हूं और यहां पर देखिए अच्छे फ्लावर्स आरे हैं बहुत पर है यह प्लांट मेरे कुछ दिन में फिर से इन में फ्लावरिंग होगी जैसे इनकी ग्रोथ नियों स्टार्ट होगी और उसके बाद यह देखिए बालसम का प्लांट है जो कि अभी रेनी से बहुत अच्छी फ्लावरिंग करेगा तो आप इसको अपने गार्ण में भी स इन इनकी फ्लावरिंग हो रही है और बहुत ही अच्छे सी एक फ्लावरिंग करते हैं इनी के फूलों के सीड्से ही ग्रो किये थे सारे प्लांट अपने मैंने आप लों के साथ वीडियो भी सेयर किया हुए था और यहां पर देखिए मेनीचर हिबिसकस है जो कि बहुत बहुत प्यारे लगते हैं देखने हैं तो आप इनके भी कटिंग लगा सकते हैं इस टाइम पर आनि जब आपके रेनी सीजन स्टार्ट हो जाए बारी से स्टार्ट हो जाए और यहां पर देखिए मेरे देशी हिविसकस हैं गुडहल यानी कि बहुत अच्छ से इननों फ्ल थोड़ा एक दुबारे से हो जाएंगे उसके बाद मैं इसकी कटिंग और सीड आपको ग्रो करके दिखाउगी सेड़ अब ही आप कर सकते हैं बहुत यासानी से इजली ग्रो हो जाते हैं एक हप्ते में और बहुत ही अच्छ है निग्जार में तयार हो जाते हैं प्लांट् पर काल दो किसे चोटे चोटे बिचे प्लें को मैंने कुछ सकरली पॉर्ड करों कि उसी मिलोग हुए हैं कि टियुँי में अबीगाया थे के सिख नहीं तो युदी तो हम एक एल सिखते आप छ्यादी आति प्लHigh भी जेफ़ हि़ा नेट में तो मेला आएं मिलनी army और तो द hele म हैं यह प्लावर जढ़ गया है और प्लांट प्ल works कर रहा है कि इसको पूरा इसके रोट भॉल यह पर आप बहुत इजली इसके सीड यहां पर बनते ही देखिए अब तो पतन ही नहीं बने होंगे जो फ्लावरी का सुक जाता है उसमें सीड इसके बन जाते हैं तो आप इसके सीड को लेक्ट करके और नेक्स्ट सीजन के लिए फिर से आप इसको लगा सकते हैं यह विंटर और समर दोन करते हैं जो पर यहां पर देखिए मेरा लेंटानक प्लांत है इसको मेने कटिंग में लगाया था सैश्ता है менее स्टाकुड कर लियूंवर्ण प्लांट करते हैं इसी तरह से मैं अपनी कटिंग तयार करती हूं कोई भी और यहां पर देखे मोर पंख है मेरा एक चोटा सावर बहुत अच्छा है इंदर संफ्लामर की प्लांट है अब इनके दीरे दीरे प्लांट खराब हो रहे हैं क्योंकि काफी दिन उस यह भी खिल रह है यहां पर देखे पेंटास पेंटास कापी अच्छे से खेल रहा है और बहुत अच्छी इनकी ग्रोथ भी हो रही है यह दिखे तो आप पेंटास की गटिंग लगा सकते हैं बस 5-5-4 इंच की कटिंग इसकी लगा है बहुत ज़्यादा लंबी कटिंग लगाने की आप देखें मेरा हिविस्कस मैं आपको बोला भी तक मैं आपको अपडेट दूंगी तो मैं इसमें जो सीवीड एक्स्ट्रेक्ट का फर्टिलाइजर दिया था और वर्मी कंपोड़्ट दिया था उसके बाद इसका रिजल्ट देखी कापी अच्छे इसमें मैंने अब समस हो गया है ही देसी सदा बाहार है तो यहां से मेरे गार्डन ऐसे दिखता है और आप्राजिता की पेल अपने आप ही बढ़ हो जाती मेरे गाडन पूरा गार्डन में ही अपहोज दिल अब इसमें लृप एगय आते रहता है पर देख आने इम के बहुत सरे बेवी प्लांट पूरा भरा हुआ है कि इसे की बीच-बीच से निकाल कर वान ने आपको दिखाए लगाए और यहां पर प्लांट लगे हुए हैं इदर सारे मेरे इंडोर प्लांट्स है जो की बहुत अच्छे से अनिग्रोफ हो रहे हैं कि इतने जाद कुपसूरत है और यह भी मैंने सारे तो यह इन की कटिंग भी आप जैसे इतनी वड़ी ब्रांच का बिल्कुल प्योर क्लें में लगाई है बहुत अच्छे में अब्शकित से प्लांट चलतें मैं तो इसी तर्हसा अपनी लगाती हूँ और को लीद शकुटिंग मैं लगा इप बहुत अच्छे से यह विंटर का बचा हुआ प्लांट यह अच्छे से चल रहा है इधर सफ ले रहा है यह देखिए बहुत यह आसानी से यह बी कटिंग से इजली ग्रो हो जाता है तो आप इसको भी लगा सकते हैं और यहां पर मैंने एक प्लांट नया अपने गार्डन में आग्स में ओड़ी आड़ कि अग्रोट के प्लांट और नीचे से इसमें बहुत चोटी चोटी बेवी प्लांट निकल रहे हैरें यह देखिए यह दो तीन प्लांट जब हो जाएंगे तो मैं इसमें से एक्टांट अलग बना सकते हूं मेरे पहले एक और विराइटी थी लेकिन वह अब खतम हो गई अभी नहीं है और इसकी कि इसकी पाच शेट हो गई बाच फिट की बहुत जादा लंबा हो गया है इधर यह पर पलाट है यह सारे मेरे मनी प्लांट है और एक प्लांट यहां पर मेरा इंसलिन का प्लांट है जो कि डाइबिटीज में इसकी पत्तियां काफी अनि फायदे करती सुबह से बगए आप एक पती इसकी खाते हैं तो यह काफी अच्छा नहीं होता है यहां पर मैंने वाइंडिंग जिवकि कुछ कटिंग्स लगाई है इधर मेरे सारे अरेका पाम है जो कि बहुत जादा ब्यूटिफुल है और तो बहुत ही अच्छा है नहीं प्लांट है मेरा काफी ज्यादा दिन हो गया इसको लगाए लगए लगव पांच-छे साल के प्लांट हो गया अजिखिकैना ज़ीन और कितना ज़ीन फुप्तूरा रखी थी मैं आपको दिखाती है कि इतनी ज्यादा ग्रोथ स्टार्ट हो गई है और बहुत ही लगभग एक अपते भी नहीं है इसको रखे हुए और इतनी ज्यादा इसकी रूटिंग किया हुआ है आपर देखिए दो बेबी प्लांट भी निकल कर आ गया है लेप से और कुछ लेप मैंने और रखी हुई है देखती हूं यह ग्रोव होंगे नहीं होंगे पता नहीं यहां पर पैडी लेंथा यह ड्रेसीना यह क्रोटन जो कि बहुत अच्छे से ग्रोव हो रहा है और मैंने इनको बिल्कुल इंडोर ही रखा हुआ है यहां पर कोलियस है यहां पर एक लीफा का प्लांट है इस सारे अरेलिया के प्लांट लगे हुए है मेरे तो कि बहुत ज्यादा खुबसूरत दिखते हैं और बहुत बड़े-बड़े से तब मैंने को कुछ को प्रू हो जाते हैं यहां पर देखें में इसको लगाया भी नहीं रहते हैं मेरे गार्डन में यहां पर रोज में देखिए नहीं नहीं निकलिया भ्यानी स्टार्ट हो गई है इस देखिए इधर ग्लाडिया में आप अच्छे फ्लावरिंग हो रहे हैं इनके प्लावान जी में बिचड़ा दिया जाता है और बहुत अच्छा लगता है इनके फ्लावर इन बहुत ही खुबसूरत दिखते हैं देखे पूरे प्लावर्टे फूल है आज रेड़ कलर मेरे जाद़ फ्लावर्स नहीं है कल तो इतने सारे आया थे में कल वीडियो भी बनाने वाली थी लेकिन फिर मैं टाइम नहीं मिला मुझे और यह देखे यहां पर पूरा यह बिसकस है और संफ्लावर के प्लावर देरे खराब हो रहे हैं देखिए चोटे- संदर इसमें नई नीव ब्रांच आई है रोज में और इसमें एक कली भी नीकल कर आई है और क्रिसेंथिमम को मैंने कुछ प्रून कर दिया है इसके नीव नीजब कटिंग्स निकलेंगी तो मैं उनको सबको अपने गार्डन में ग्रो करूंगी कटिंग्स प्लावर बहुत अच्छे से अनि बहुत जारा तो फ्लावरिंग नहीं कर रहा है एक दो फूल रो जाते हैं इसमें और डहलिया को मैंने जो उपर की खराब ब्रांच थी उनको कट कर दिया है यह देखिए यहां से तो इसमें नीव नीव ब्रांच आ रहे है इसमें थोड़ा से करते हैं गार्डन में बहुत ज्यादे ब्यूटिफुल लगते हैं और यह तो आप देखते हैं यह पर्सलेन मेरे काफी ज्यादा खुबसूरा थे बहुत ही खुशंदर लगता है यहां का एरिया बहुत अच्छा लगता है देखने में इनके फ्लावर्स की वज़ए से एक देखो दोसको देखके सर्प्राइज भील्कुल तो मैं अभी आपको दिखाऊंगी और यह देखिए कहने लिम बहुत अच्छे फ्लावर्स आ रहे हैं और यहां पर यह डबल चाननी बहुत अच्छे अनि फ्लावर्स आते हैं इसमें बंच में ऐसे कलिया आती है और यहां किनेताय। यहां निकालती जिसम में फटलाजर करें तो गरवी बहुत जथा पढ़ रहिए हूं तो अबरेमानिक प्ल्न को ठोट करने में थोड़ा सीजनें मैं अपनी प्लाइंग लगाती हूं parle को निकालते हैं तो पूरी रोट। फूल जाती है तो तो पिर मैं रैद क्वाइब करेंगा तो मैं आप लोग के साथ जरूर खरूंगी तो मैं अपने जितनी बी गटिंग लगाती हूं पहले में उसको मैच्चोर हो जाने देती हूं अच्छे से ताकि प्लांट काफी अच्छा हेल्दी हो जायं और जब अच्छे से ग्रोथ कर लेगा तो फिर मैं इसको फिर अलग से रीपॉट करूंगी तो मैं जितनी में कटिंग ग्रो करती हूं अपने गार्डन में इसी तरह से करती हूं आज इसका नेर में तो फ्लावर नहीं आए हैं यह वाला यह वाला देखिए कि इतना जादा ब्यूटिफिल कलर है इसमें दो कलर के फ्लावर सोते लेकिन यह देखिए मेरा हाइब्रेड विनका का प्लांट निकल कराया है जो कि सीड से गिरा होगा सीड इसका और कितना ज्यादा ब्यूटिफुल और हेल्दी प्लांट निकल कर आया हैं और आज इस में फ्लावर किला है तो मुझे देखकर बहुत अच्छे लग रहा है मै देखकर इसको मैंने बिल्कुल अभी देखा इसे तो यह हमारे लिए ऐसे प्लांट जब रो हो जाते हैं तो एक सर्प्राइज का ही काम करते हैं यहां पर देखिए मिर्च के प्लांट अपने आप ग्रोह कर कितनी ज्यादा फ्लावरिंग कर रहा है कि इतरी कोस्मोस है और यह देखिए मेरे जो पुदीना के प्लांट है इनको भी होड लगी हूए बिल्कुल यह फ्लावरिंग पर है और वैसे तो जल्दी फ्लावर आते नहीं लेकिन देखिए कितने ज्यादा फ्लावर इनमें भी आये हुए हैं इनको भी फ्लावर्स फ्ला है और यह तो सारे मेरे मेरी गोल्ड है जो कि अपने आप ही ग्रोव हो गया है तो मैंने इनको लगे रहने दिया यहां पर देखिए मिर्च का प्लांट है कितने ज्यादा कलिया इसमें आई हुई है एक बालसम का प्लांट है इसको मैंने बिल्कुल रिपॉर्ट नहीं कि इ नहीं हो पाई है यहां पर मैंने पोई साग की कटिंग लगा दी देखिए कितने अच्छे से ग्रोव हो गई है और थोड़ा से इन में न्यूट्रियंस की कमी दीख रही है देखिए बिल्कुल मैंने ऐसे ही लगा दिया था पड़ी हुई थी मेरे सबजी के लिए आई थी और यह देखिए मोगरा फिर से कापी अच्छी ग्रोथ कर रहा है और देखिए कितनी सारी इसमें ब्रांच आ गई है और सब में कलिया भी बन रही है तो यह अभी पूरी रेनी सिजन बहुत ज्यादे फ्लावरिंग करने वाला रिए देखिए ग्रास ओपर बहुत ज्याद लगर फ्लावर्स तो बस फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही यहां पर देखिए मैना मैक्सिकन पिटूनिया जो कि बहुत ही ज्यादा फ्लावरिंग सुबर टाइम इसमें इतने ज्यादा फ्लावर्स आय रहते हैं अब देखिए इनके फूर बूर जाने लगे हैं बहुत ज लाइक शेयर कमेंट जरूर करिए और मेरे चैनल पढ़ना है तो सब्सक्राइब भी कर लिजिए और प्लीज बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजे ताकि आपको मेरे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहें थैंक्यू फ्रेंड्स बाइ कर दो कर दो दो कर दो हम आपको अब से ही खाली खो कर दो हम आपको दो कर दो है।